हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं कि आज क्या है वीडियो में।
दोस्तों, जब बच्चों को या हस्बैंड को टिफ़िन देना होता है, चाहे लंच का हो, डिनर का हो, ब्रेकफास्ट का हो, बड़ी टेंशन होती है कि रोज़ रोज़ क्या दें जो कि नया भी हो, एक्साइटिंग भी हो और जिसे खा भी लें, पूरा टिफ़िन भी ख़त्म हो जाए। तो इसी सोच विचार को ध्यान में रखते हुए मैंने आज बना दिए हैं छोले। हस्बैंड का टिफ़िन है, ये डिनर का टिफ़िन है, ये lunch box नहीं है, यानी कि लंच का नहीं है। तो जब भी मैं डिनर देती हूँ उन्हें तो हमेशा ज़्यादा देती हूँ टिफ़िन में, क्योंकि जो कोलीग वगैरह रहते हैं उनके साथ में जो काम करते हैं वो लोग भी ताकि खा सकें। अगर किसी को कुछ पसंद आए या इन केस कोई लाना नहीं लाया है अपने घर से टिफ़िन तो वो भी खा ले। रोटियाँ मैंने घी लगाकर अच्छे से पैक कर दी हैं, जिससे कि वो बिल्कुल भी हार्ड ना रहें, एकदम मॉइस्ट और सॉफ्ट रहें और फॉइल पेपर में मैंने उन्हें रैप कर दिया है। यहाँ पर ये छोले मसाला है, नॉर्मल छोले मसाला है, आ, मसाले कम हैं, मिर्ची थोड़ी ज़्यादा डाली गई है, तीखा बनाया गया है इसे आज। और मैं इसे भी डाल दे रही हूँ। छोले से पूरा टिफ़िन ही भर दूँगी मैं, क्योंकि छोले वगैरह होते हैं तो जब साथ में सब लोग बैठ के खाना खाते हैं तो एक एक चम्मच सभी लोग टेस्ट ज़रूर करते हैं सभी का खाना। सो यहाँ पर टिफ़िन मैं ग्लास टिफ़िन यूज़ करती हूँ ज़्यादातर जो है टिफ़िन देने के लिए, क्योंकि इन्हें धोने में बहुत अच्छा रहता है। साथ ही मैंने जो है पुलाव भी तैयार कर लिया है। हस्बैंड ने कहा था कि प्लेन राइस बना देना, लेकिन मैंने थोड़ा सा घी में तड़का लगा के काली मिर्च और जीरा डाल दिया था, जिससे बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। ये बिल्कुल पुलाव जैसे लग रहे हैं, जीरा राइस की तरीके से लग रहे हैं। सो मैं यहाँ पे चावल भी डाल देती हूँ। और रात का खाना होता है तो मैं रात का खाना ज़्यादातर स्किप करती हूँ, नहीं खाती हूँ। सो इतना ही बनाती हूँ जितना हस्बैंड को देना होता है। तो ये बासमती राइस से मैंने बनाया था, डायरेक्ट कुकर में तड़का लगा के इन्हें कच्चे चावलों को छौंक दिया था। तो बहुत जल्दी इस तरीके से फटाफट एक घंटे में पूरा डिनर बन के तैयार हो जाता है, या फिर लंच भी अगर आप बनाना चाहते हो तो। साथ में सैलेड दे रही हूँ, तो सैलेड में ज़्यादा कुछ नहीं, कुकुम्बर यानी ककड़ी या खीरा और साथ में प्याज, क्योंकि छोले के साथ प्याज बहुत अच्छा लगता है। सबको जुकाम हुआ है, कोल्ड है, इसलिए नींबू नहीं दे रही हूँ। सॉल्ट एंड पेपर उनके ऑफिस में रहता ही है, इसलिए सॉल्ट नहीं डालूँगी इसमें। और जैसे कि आप मेरी आवाज़ से भी अंदाज़ा लगा सकते हो, बहुत ज़्यादा कोल्ड हुआ है, लेकिन कई दिन हो चुके हैं, इसलिए मुझे मजबूरी में वीडियो वॉइस ओवर करने पड़ रहे हैं, क्योंकि मैं सोचा कब तक ऐसे काम चलेगा, क्योंकि वीडियो भी तो डालनी है। तो अब यहाँ पर सब्ज़ी वाला टिफ़िन मैंने सबसे ऊपर रखा है, जिससे कि निकालने में जो है फैले नहीं और आराम से निकालते बन जाए।
सो टिफ़िन तैयार है और जाके अब मैं दे देती हूँ हस्बैंड को। साथ में इसमें एक स्पून भी रख दूँगी और साथ ही साथ एक नैपकिन भी डाल दूँगी क्योंकि घी वगैरह लग जाता है कई बार तो वो कपड़ों में लगने का चांसेस रहता है तो नैपकिन से वो अच्छे से साफ़ हो जाता है। सो तैयार है ये lunchbox कहो या फिर डिनर कहो, टिफ़िन बॉक्स या ब्रेकफास्ट जो भी कहो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताएँ मुझे कमेंट करके। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करें और मेरे फेसबुक पेज को ज़रूर फॉलो कीजिएगा दोस्तों।